दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय सी Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 5 दिसंबर सन 2023। दोस्तों कॉटन कपास पर चाहे साल 2015 हो, चाहे साल 2014 हो या साल 2021-22 हो, हमने कपास के सही और उतार चढ़ाव को आपको पकड़ के दिया है। साल 2023 का अप्रैल मई का महीने के का भी अग्रिम विश्लेषण हमारा अक्षर सत्य साबित हुआ था। दोस्तों इस समय का कॉटन कपास एक दो राय पे खड़ी है। एक तरफ आ, मांग में गिरावट और टेक्सटाइल प्रोडक्ट की कम मांग रुई की कीमतों को बढ़ने में असमंजस पैदा कर रही है। साथ साथ अमेरिका और तमाम यूरोपियन देशों में भी लगभग तीस चालीस की तीस चालीस साल की सबसे बड़ी महंगाई आम जनता की खरीद शक्ति तोड़ रही है। और ये भी एक महत्वपूर्ण सत्य है कि कॉटन कपास के नेचुरल फाइबर के, के बजाय सिंथेटिक फाइबर पे भी लोगों का, का ध्यान, यानी वैकल्पिक फाइबर को पे भी लोगों का ध्यान काफ़ी बटा है, क्योंकि पिछले साल रुई में तेज़ी के बाद कई मिलों ने वैकल्पिक फाइबर का इस्तेमाल करना शुरू किया है, इससे भी फ़र्क पड़ा है। लेकिन एक बड़ा प्रश्न ये भी है कि जिसको नेचुरल फाइबर पहनना है, कॉटन पहनना है, वो कॉटन ही पहनेगा। आगे क्या संभावना बन सकती है, जानिए रिपोर्ट। दोस्तों कॉटन कपास की अराइवल बढ़ने के समाचार मिल रहे हैं। कल 4 दिसंबर को देश के प्रमुख मंडियों में सोमवार को एक लाख सैंतीस हज़ार एक सौ बेल्स की आवक हुई, जबकि पिछले कार्य दिवस के अंदर एक लाख नौ हज़ार सात सौ बेल्स की आवक थी, जो बढ़कर कल एक लाख सैंतीस हज़ार एक सौ बेल्स की आवक हुई है। दोस्तों रुई का तेजी का समय क्या का इंतजार किसान और जिनर्स कर रहे हैं, क्योंकि मांग में गिरावट के कारण भारतीय स्पिनिंग उद्योग, एक कपड़ा उद्योग की हालत अभी काफ़ी ख़राब बताई जा रही है और जिनिंग उद्योग की हालत थोड़ी सी बेहतर है, लेकिन पिछले साल जिनिंग उद्योग उद्योगों की हालत ख़राब होने का असर अभी भी देखने को मिल रहा है। गौरतलब है रुई को बाजार का, का आपको याद होगा साल 2015 में भी हमने आपको अग्रिम विश्लेषण देते हुए तेजी की बात कही थी, जबकि अधिकतर मार्केट विश्लेषक मंदी की बात कर रहे थे। साल 2021-22 के अंदर भी हमने आपको जो मूवमेंट जो कहा था वो भी अक्षर सत्य साबित हुआ था। रुई के दाम गिर क्यों रहे हैं, ये एक बड़ा प्रश्न है। पिछले साल रुई की कीमतों में शानदार तेजी थी और कई बड़ी कंपनियों ने रुई को के अल्टरनेट के रूप में viscose polyester fibre, recycled polyester fibre, linen आदि का उपयोग बढ़ा दिया था। और मल्टी यानी जो मल्टीनेशनल कंपनी के जो टेक्सटाइल ब्रांड थे, जैसे जारा, लुनमेन वगैरह आदि, उन्होंने भी 100 परसेंट कॉटन प्रोडक्ट के बजाय रिसाइकल फाइबर या पॉलिस्टर मिश्रित उत्पाद बनाना शुरू किया है। लेकिन आश्चर्य ये भी है कि ये मिश्रित उत्पाद 100 परसेंट कॉपर कॉटन उत्पाद की तुलना में अधिक महंगे बेचे जा रहे हैं, जिसके कारण कई मल्टीनेशनल कंपनियों ने 100 प्रतिशत कपास उत्पादों से बनाने गारमेंट को बनाना कम कर दिया है, जिससे ग्लोबल स्तर पर रुई की मांग कम हो रही है। दूसरी ओर अमेरिका समेत कई देशों में 30 से 40 साल की बड़ी महंगाई के कारण जनता की की बाइंग पावर यानी पर, परचेज पावर घट रही है। कपड़े खरीदना जनता की चौथी या पांचवी प्राथमिकता मानी जा रही है। पहली प्राथमिकता भोजन है, उसके बाद हेल्थ है, फिर एजुकेशन है और उसके बाद में फिर हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स वगैरह है। इसलिए दुनिया भर में कपड़ों का प्रोडक्ट्स की डिमांड में गिरावट होने के समाचार हैं। चीन की मंदी ने भी कॉटन प्रोडक्ट्स की मांग कम करने में प्रमुख भूमिका निभाई है। पिछले लगभग 20 से 21 महीने में रूस और यूक्रेन के बीच चल रही लड़ाई के कारण कई देशों के अंदर कपड़ों के उत्पाद की डिमांड घटी है और चीन की मंदी के कारण यूरोपियन देश काफ़ी प्रभावित हुए हैं। यूरोपियन देश की जो है वो चीन के प्रोडक्ट्स की प्रमुख केंद्र माने जाते हैं। साल 2024 में ब्याज दरों की कटौती का चक्र शुरू होने की संभावना है और जब बाजार में लिक्विडिटी बढ़ेगी तब मार्च अप्रैल 2023 में लगभग सभी प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ सकते हैं। दूसरी ओर हम देखें, भारतीय रुई का बेसिक घटकर चार सेंट रह जाने से मल्टीनेशनल कंपनियों ने रुई की खरीदारी शुरू कर दी है। इसलिए अब रुई की कीमतें ज़्यादा गिरने की उम्मीद कम नजर आई है। वर्तमान में रुई की कीमत घटकर पचपन हज़ार रुपये प्रति कैंडी हो गई है और भारतीय रुई का बेसिस कम हो गया है, अब निर्यात की पैरिटी लागू हो गई है। इसलिए निर्यात यानी कॉटन का निर्यात, भारतीय कॉटन का निर्यात बढ़ने की उम्मीद लगाई जा रही है। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की खरीदारी लगातार बढ़ने के समाचार हैं, जिससे आने वाले दिनों में सप्लाई का दबाव कम हो सकता है। मौजूदा साल में रुई का सीजन जिनर्स के लिए बहुत चुनौतीपूर्वक है, क्योंकि पिछले साल जिनर्स को पूरे सीजन में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा था। विशेष रूप से कपास में आय की अपेक्षा कम है। हालांकि रुई की कीमतें गिरने से नुकसान की संभावना कम हो गई है। फिलहाल रुई की कीमत कम है, जिससे कई जिनर्स स्टॉक जमा कर रहे हैं। कॉटन यार्न की मांग अभी बहुत धीमी है। स्पिनिंग उद्योगों की समस्या पूरी तरह से हल नहीं है। रुई की कम कीमतों के साथ स्पिनिंग उद्योग उद्योगों के लिए रुई का स्टॉक बनाने का ये अब अच्छा समय हो सकता है, लेकिन स्पिनिंग उद्योग की सूती धागे की मांग बढ़े, इसके ऊपर जिन अभी स्पिनर्स को भरोसा कम है। रुई बाजार का मूड इस समय बहुत अधिक तेजी का नहीं है, ऐसा लोगों का मानना है।
रुई की कीमतें लगभग निचले स्तर पर है, लेकिन कॉटन यार्न और कपड़ा प्रोडक्ट की यानी टेक्सटाइल प्रोडक्ट की मांग घटने से रुई के दाम बढ़ना अभी एक प्रश्न चिन्ह है। चूंकि अमेरिका, यूरोप के देशों में इन्फ्लेशन और हायर इंटरेस्ट रेट का सामना कर रहे हैं, इसलिए कॉटन और कॉटन के प्रोडक्ट के दाम घट रहे हैं। आने वाला समय बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। विशेष रिपोर्ट के लिए आप संपर्क करें। दिसंबर महीना रुई के लिए महत्वपूर्ण साबित होने की उम्मीद है।